नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा नौ विषय विज्ञान अध्याय चौदह प्राकृतिक संपदा भाग एक पढ़ेंगे। महेंद्र कुमार जैन, मेरे साथ अंजू रानी। पाठ का सार। एक, पृथ्वी पर जीवन बहुत सारे कारकों पर निर्भर करता है। पृथ्वी पर उपलब्ध सभी प्रकार के जीवों की मूल आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सूर्य से ऊर्जा तथा पृथ्वी पर उपलब्ध संपदा की आवश्यकता होती है। दो, पृथ्वी पर प्राकृतिक संपदा यह स्थल, जल एवं वायु है। स्थलमंडल पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को स्थलमंडल कहते हैं। जलमंडल पृथ्वी पर पिचहत्तर प्रतिशत भाग पर जल है, यह जलमंडल कहलाता है। वायुमंडल वायु जो पूरी पृथ्वी को कंबल के समान ढके रहती है उसे वायुमंडल कहते हैं। तीन, जीवमंडल जीवन को आश्रय देने वाला पृथ्वी का ये घेरा जहाँ वायुमंडल, स्थलमंडल तथा जलमंडल एक दूसरे से मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं उसे जीवमंडल कहते हैं। सजीव जीवमंडल के जैविक घटक को बनाते हैं, जैसे पेड़ पौधों, जंतु एवं सूक्ष्म जीव। निर्जीव घटक वायु, जल और मृदा जीवमंडल के अजैविक घटक को बनाते हैं। जीवमंडल के जैविक और अजैविक घटकों के बीच का सामंजस्य जीवमंडल को गतिशील एवं स्थिर बनाता है। चार, जीवन की श्वास वायु। ये बहुत सी गैसों जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जलवाष्प का मिश्रण है। पृथ्वी पर जीवन वायु के घटकों का परिणाम है। जलवायु के नियंत्रण में वायुमंडल की भूमिका। वायु उष्मा की कुचालक है। वायुमंडल पृथ्वी के औसत तापमान को दिन के समय और यहाँ तक कि पूरे वर्ष भर लगभग नियत रखता है। वायु की गति पवने, स्थल और जलाशयों के ऊपर विषम रूप में वायु के गर्म होने के कारण पवनें उत्पन्न होती है। अर्थात एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में वायु की गति होती है, जिसे पवन कहते हैं। पवन को प्रभावित करने वाले कारक एक, पृथ्वी के विभिन्न भागों के तापमान। दो, पृथ्वी की घूर्णन गति। तीन, पवन के मार्ग में आने वाली पर्वत श्रृंखलाएँ। वायु प्रदूषण, वायु में स्थित नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, हाइड्रोकार्बन जैसे हानिकारक पदार्थों की वृद्धि को वायु प्रदूषण कहते हैं। पाँच, वर्षा जलाशयों से होने वाले जल का वाष्पीकरण तथा संघनन हमें वर्षा प्रदान करता है। वर्षा का पैटर्न पवनों के पैटर्न पर निर्भर करता है। जलाशयों से वाष्पीकरण, फिर संघनन, फिर वर्षा। चित्र में दर्शाया गया है। छह, जल एक अद्भुत द्रव। जल पृथ्वी की सतह के सबसे बड़े भाग पर उपस्थित है और यह भूमिगत भी होता है। जल की कुछ मात्रा जल वाष्प के रूप में वायुमंडल में भी पाई जाती है। सभी प्राणियों को जल की आवश्यकता होती है, क्योंकि सभी कोशिकीय प्रक्रियाएँ जलीय माध्यम में होती है। जीवित प्राणी जीवित रहने के लिए अपने शरीर में जल की मात्रा को संतुलित बनाए रखते हैं। जल एक महत्वपूर्ण संपदा है जो जीवन को स्थल पर निर्धारित करता है। जल प्रदूषण जल प्रदूषण का अर्थ है जलाशयों में अनैच्छिक पदार्थों का मिलना। दो, इच्छित पदार्थों को जलाशय से हटाना। तीन, तापमान में परिवर्तन। सात, मृदा मिट्टी। पृथ्वी की बाहरी सतह को भूपृष्ठ कहा जाता है। पृथ्वी की सतह या उसके समीप पाए जाने वाले पत्थर विभिन्न प्रकार के भौतिक, रासायनिक और कुछ जैव प्रक्रमों के द्वारा टूट जाते हैं। टूटने के बाद सबसे अंत में बचा महीन कण मृदा है। मृदा बनाने वाले कारक सूर्य, जल, वायु, जीव। मृदा एक मिश्रण है। इसमें विभिन्न प्रकार के छोटे छोटे टुकड़े मिले होते हैं। इनमें सड़े गले जीवों के टुकड़े भी मिले होते हैं, जिसे ह्यूमस कहा जाता है। मृदा की संरचना का मुख्य कारक ह्यूमस है, क्योंकि ये मृदा को सरंध्र बनाता है और वायु तथा जल को भूमि के अंदर जाने में सहायक होता है। मृदा की ऊपरी परत में, जिसमें मृदा के कणों के अतिरिक्त ह्यूमस और सजीव स्थित होते हैं, उसे ऊपरी मृदा कहा जाता है। ऊपरी मृदा की गुणवत्ता जो क्षेत्र की जैविक विविधता को निर्धारित करने में एक महत्वपूर्ण कारक है। आठ, मृदा भूमि प्रदूषण, उपयोगी घटकों का मृदा से हटना और दूसरे हानिकारक पदार्थों का मृदा में मिलना, जो कि मृदा की उर्वरकता को प्रभावित करते हैं और उसमें स्थित जैविक विविधता को नष्ट कर देते हैं। इसे भूमि प्रदूषण कहते हैं। मृदा अपरदन जल अथवा वायु द्वारा मिट्टी की ऊपरी परत का जमीन की सतह से दूर उड़ना या बहना मृदा अपरदन कहलाता है। मृदा अपरदन के लिए जंगलों की कटाई तथा अतिवृष्टि उत्तरदायी है। मृदा अपरदन के रोकने के उपाय वृक्षारोपण, वनों की कटाई का रोकथाम, अति पशुचारण को रोकना, नौ, जैव रासायनिक चक्रण। विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व चक्रीय रूपों से पुनः उपयोग किए जाते हैं, जिसके कारण जीवमंडल जैवमंडल के विभिन्न घटकों में एक निश्चित संतुलन स्थापित होता है। ये चक्र निम्न हैं। एक, जलीय चक्र। दो, नाइट्रोजन चक्र। तीन, कार्बन चक्र। चार, ऑक्सीजन चक्र। दस, ग्रीन हाउस प्रभाव। वायुमंडल में विद्यमान कुछ गैसों में वृद्धि संसार के औसत तापमान को बढ़ा सकती है। इस प्रकार के प्रभाव को ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। ग्रीन हाउस गैसों में कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प और मीथेन आदि शामिल है। ग्यारह, ओजोन परत। वायुमंडल के ऊपरी भाग में ऑक्सीजन के तीन परमाणु वाले अणु भी पाए जाते हैं। इसका सूत्र O3 होता है तथा इसे ओजोन कहते हैं। ये एक परत का निर्माण करते हैं जिसे ओजोन परत कहते हैं। ओजोन परत सूर्य से आने वाली हानिकारक विकिरणों को अवशोषित कर पृथ्वी तक पहुंचने से रोकती है। ये परत कई जीव रूपों को हानि से बचाती है। ओजोन परत का ह्रास अवक्षय हो रहा है, जिसका कारण मानव निर्मित सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक है। बारह, वायु, जल तथा मृदा का प्रदूषण जीवन की गुणवत्ता और जैव विविधताओं को हानि पहुंचाता है। तेरह, हमें अपनी प्राकृतिक संपदाओं को संरक्षित रखने की आवश्यकता है और उन्हें संपोषणीय रूपों में उपयोग करने की आवश्यकता है। बच्चों, यहाँ पर ये भाग समाप्त होता है। धन्यवाद।